Hello dear student, welcome to Adhyayan Setu Academy. आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे about basics of RCC retaining wall. Retaining wall होती क्या है, किस किस सिचुएशन में यूज़ की जाती है, कंस्ट्रक्ट की जाती है, क्या इसका इंपॉर्टेंस होता है, सब कुछ डिटेल में डिस्कस करेंगे। So let's start the class. First of all, what is retaining wall? Retaining wall होती क्या है? ओके, तो Retaining Wall एक स्टिफ एलिमेंट होता है या मेंबर होता है, रिजिड मेंबर होता है, रिजिड वॉल होती है, जिसको बेसिकली यूज़ किया जाता है to retain the soil of different level. अगर सॉइल अगर सॉइल में आर्टिफिशियली दो डिफरेंट लेवल मेंटेन हो रहे हैं या क्रिएट हो रहे हैं, तो उसके सेटलमेंट को अवॉइड करने के लिए या उसको सॉइल को उसकी पोजीशन पे रिटेन करने के लिए जो स्ट्रक्चर हम यूज़ करते हैं that is called retaining wall. तो retaining wall is uh, are relatively rigid wall used for the supporting soil laterally so that it can be retained at different level on the two sides. Okay. अब Retaining Wall बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है और डिफरेंट Civil Engineering प्रोजेक्ट में यूज़फुल होता है, like building projects, road projects, railway project या फिर ब्रिज। तो डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन में डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशंस पे हमें सॉइल को, सॉइल में जो दो लेवल मेंटेन होते हैं डिफरेंट, उनको मेंटेन करने के लिए उस पोजीशन में Retaining Wall बनानी होती है। Retaining Wall अगर हम एक साइड से बैक साइड से सॉइल को रिटेन करवाते हैं और फ्रंट साइड से वाटर को रिटेन करवाते हैं, तो इस तरह की Retaining Wall सी वॉल या bulkhead कहलाती है। ओके, तो अगर हम Retaining Wall की बात करें कि हमें प्रॉपरली डिज़ाइन क्यों करना होता है, तो Retaining Wall में जो सॉइल जिसको रिटेन किया जाता है उसकी उसके through tremendous amount of pressure exert किया जाता है जो नॉर्मल वॉल वियर नहीं कर सकती है। इसलिए हमें प्रॉपर तरीके से Retaining Wall को डिज़ाइन करना होता है। अब यहाँ पे हम देख सकते हैं ये रोड प्रोजेक्ट्स हैं। रोड में डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन में हमें Retaining Wall बनानी होती है। लाइक अगर कोई हिली एरिया है और यहाँ पे अगर सॉइल के सेटलमेंट्स के चांसेस हैं तो हमें साइड में Retaining Wall प्रोवाइड करना होता है। जैसे ये जो स्ट्रक्चर है Retaining Wall है, बेसिक गैबियन स्ट्रक्चर है। उसके बाद यहाँ पे अगर दो रेल, दो रोड लाइन या दो रेलवे लाइन या एक रोड और एक रेलवे लाइन में इंटरसेक्शन हो रहा है एट टू डिफरेंट लेवल, वहाँ पे हमें सॉइल की फिलिंग करनी होती है दो अलग अलग लेवल मेंटेन करने के लिए। लाइक एक रूट यहाँ से जा रहा है, दूसरा रूट ये जा रहा है, तो दोनों लेवल को मेंटेन करने के लिए हमें आर्टिफिशियली सॉइल की फिलिंग करनी होती है और इस सॉइल को इसकी पोजीशन में बनाए रखने के लिए, रिटेन करने के लिए Retaining Wall बनाना होता है। तो ये एक Retaining Wall का स्ट्रक्चर है दोनों साइड से। उसी तरीके से यहाँ पे भी एक्सप्रेस वे या हाईवे वे हाईवे में जब हम दो डिफरेंट लेवल में रोड को मेंटेन करते हैं तो Retaining Wall हमें बनानी होती है। तो ये सिचुएशन रोड के लिए भी हो सकती है और ये सिचुएशन रेलवे में भी हो सकती है। तो दोनों जगह पे हमें Retaining Wall बनानी होती है। बिल्डिंग में भी अगर हम अंडरग्राउंड स्ट्रक्चर बना रहे हैं, अंडरग्राउंड फ्लोर बना रहे हैं, वहाँ पे भी Retaining Wall बनानी होती है। जैसे कि सपोज़ ये कोई ग्राउंड लेवल है, अब यहाँ पे हमें एक अंडरग्राउंड स्टोरी या दो या तीन जितनी भी अंडरग्राउंड स्टोरी बनानी है तो हमें एक्सकैवेशन करना होगा। उसके बाद जो ये यहाँ पे साइड में वॉल आएगी, ये डायरेक्टली अर्थ के कांटेक्ट में होगी, ये डायरेक्टली यहाँ पे अर्थ है, तो अर्थ के थ्रू इसमें tremendous amount of pressure exert किया जाएगा। तो हमें प्रॉपरली यहाँ पे Retaining Wall प्लेस करना होता है to bear the pressure applied by the earth. Okay, तो यहाँ पे भी बिल्डिंग में भी Retaining Wall देनी होती है अगर हम अंडरग्राउंड कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं कुछ भी। साइड बाय साइड, इंटरमीडिएट में कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती, बट साइड बाय साइड हमें Retaining Wall प्रोवाइड करनी होती है जो जो वॉल डायरेक्टली अर्थ के कॉन्टैक्ट में होती हैं। ब्रिज में अगर हम बात करें तो ब्रिज में जो एबटमेंट होता है या फिर जो विंग वॉल होती है वो भी डायरेक्टली Retaining Wall की तरह ही बिहेव करता है। लाइक अगर इस तरह से कोई ब्रिज है, ब्रिज में अगर कोई डिप्रेशन है, कोई ऑब्स्ट्रक्शन है, अगर हम यहाँ पे ब्रिज कंस्ट्रक्ट करते हैं तो जो इंटरमीडिएट पियर्स होते हैं, कॉलम होते हैं, दैट इज़ कॉल्ड पियर, और जो एंड का कॉलम होता है वो कहलाता है एबटमेंट, और यहाँ से जुड़ी हुई होती है विंग वॉल। तो एबटमेंट और विंग वॉल का जो भी बेसिक फंक्शन जो है वो होता है Retaining Wall की तरह। बेसिकली वो सॉइल को रिटेन करते हैं जो बैक साइड से होती है, क्योंकि यहाँ पे भी लेवल में डिफरेंस आता है। तो डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन में हमें Retaining Wall बनानी होती है। इस तरीके से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट हो जाता है फॉर Civil Engineering प्रोजेक्ट्स। अगर हम कंपोनेंट की बात करें कि Retaining Wall में कौन-कौन से मेन कंपोनेंट होते हैं, तो बेसिकली ये एक Retaining Wall का डायग्राम है। यहाँ पे जो ये, ये साइड है इसको बैक साइड कहा जाता है, जहाँ पे अर्थ की फिलिंग की जाती है आर्टिफिशियली, और जो दूसरा साइड है ये फ्रंट साइड होता है। ये एक्चुअल ग्राउंड लेवल होता है, इतनी फिलिंग हम कर रहे हैं इसलिए हमें ये Retaining Wall बनानी पड़ रही है। तो ये फिलिंग का लेवल है और ये एक्चुअल ग्राउंड लेवल है। उसके बाद जो ये मेन मेंबर है, मेन वॉल है, दैट इज़ कॉल्ड स्टेम, और जो ये बेसमेंट में स्लैब दिख रहा है that is called base slab. अब इसके भी दो पार्ट होते हैं, एक होता है हील स्लैब, हील स्लैब, और दूसरा जो फ्रंट साइड में पार्ट होता है बेस स्लैब का, that is called toe, toe slab. तो ये मेन कंपोनेंट होता है Retaining Wall का। उसके साथ ही जो सॉइल फिलिंग बैक साइड में की जाती है, तो जो फेस होता है Retaining Wall का बैक साइड में, यहाँ पे बोल्डर या ग्रेवल फिलअप किए जाते हैं ताकि प्रॉपर ड्रेनेज किया जा सके। साथ ही जो बैक साइड का टॉप होता है यहाँ पे लॉन्गिट्यूडनल ड्रेन प्रोवाइड किया जाता है, और जो फ्रंट का टॉप होता है यहाँ पे भी लॉन्गिट्यूडनल ड्रेन प्रोवाइड किया जाता है प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम के लिए। साथ ही साथ अगर कुछ वाटर परकुलेट करके यहाँ पे रिटेन करता है, स्टे करता है, तो इसकी वजह से जो एक्स्ट्रा प्रेशर अप्लाई किया जाता है होता है आपके Retaining Wall में, इसको रिलीज़ करने के लिए यहाँ पे रेगुलर इंटरवल में वीप होल्स बनाए जाते हैं ताकि वाटर आसानी से यहाँ से पास आउट हो सके। अगर हम Retaining Wall को फ्रंट से देखेंगे, अगर आपने किसी ब्रिज को इन साइड से देखा है, इमेजिन किया है, तो वहाँ पे कुछ इस तरीके के होल दिखते हैं रेगुलर इंटरवल में, these are called weep holes. और ये मेनली किए जाते हैं अगर कुछ वाटर यहाँ पे परकुलेट होके आ गया है तो उसको बाहर करने के लिए, ताकि इसकी वजह से कोई एक्स्ट्रा प्रेशर वॉल पे ना पड़े।
ओके, यहाँ पे थ्री डी में देख सकते हैं ये इस तरीके से अपना बेस स्लैब होता है और ये स्टेम वॉल होती है, राइट। और बेसिकली जो सॉइल बैक सॉइल फिलिंग की जाती है उसका उसका प्रेशर लेटरल डायरेक्शन में एग्जिस्ट एग्जर्ट करता है स्टेम में, और इसी प्रेशर को बियर करने के लिए हम Retaining Wall को या प्रॉपरली Retaining Wall को डिज़ाइन करते हैं। If we talk about type of retaining wall, तो डिफरेंट टाइप Retaining Wall हम प्रोवाइड करते हैं। स्पेशली चार टाइप Retaining Wall हम यूज़ करते हैं, कंस्ट्रक्ट करते हैं। First one is gravity retaining wall, second one is cantilever retaining wall, third one is counterfort retaining wall and fourth one is buttress retaining wall. तो हर एक Retaining Wall अलग अलग सिचुएशन के लिए सुटेबल होती है। First one is gravity retaining wall. Gravity retaining wall नाम से ही समझ में आ रहा है, ग्रेविटी डैम की तरह इसका बिहेवियर होता है। जिस तरीके से gravity dam earth water pressure को due to self weight carry करता है, उसी तरीके से ग्रेविटी Retaining Wall भी सेल्फ वेट के थ्रू अर्थ प्रेशर को कैरी करता है। ओके, बेसिकली हम प्लेन कंक्रीट से या फिर स्टोन से या फिर किसी भी हैवी मटेरियल से इसको बना सकते हैं। जनरली हम ग्रेविटी Retaining Wall यूज़ करते हैं फॉर लैंडस्केप डेवलपमेंट या गार्डनिंग के पर्पज़ में। अगर डिफरेंट लेवल में लैंडस्केपिंग करनी है, गार्डन मेंटेन करना है, डेवलप करना है, वहाँ पे हम ये Retaining Wall यूज़ करते हैं। तो बहुत लार्जर स्केल पे हमें लार्जर अमाउंट का सॉइल रिटेन करने के लिए यूज नहीं करते हैं gravity retaining wall. Different different pattern में हम इसको कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। Second one is cantilever retaining wall. तो this is the most commonly used retaining wall. Basically maximum time हम ये इस टाइप Retaining Wall यूज़ करते हैं कैंटिलीवर। यहाँ पे जो स्टेम होता है और जो इसका बेस होता है दोनों ही कैंटिलीवर की तरह बिहेव करते हैं। अगर हम इसके अबाउट बेस के अबाउट स्टेम की बात करते हैं तो ये कैंटिलीवर की तरह एक्ट करता है, बिहेव करता है, और अगर हम स्टेम के रिस्पेक्ट में बेस की बात करें तो ये भी कैंटिलीवर की तरह रिएक्ट करता है। That's why that is called cantilever retaining wall. यहाँ पे जो बेसिक कॉन्सेप्ट होता है स्टेबिलिटी का वो होता है, वो प्रोवाइड किया जाता है by self weight of soil. जो यहाँ पे सॉइल फिल किया है हमने, इसके थ्रू जो सेल्फ वेट एग्जिस्ट होगा और self weight of retaining wall, ये प्रॉपर स्टेबिलिटी इंश्योर करते हैं against the earth pressure, right. Generally हम कैंटिलीवर Retaining Wall यूज़ करते हैं up to six to eight metre की हाइट तक। अगर हमें सिक्स टू एट मीटर तक की हाइट को रिटेन करना है सॉइल की बैक साइड में, तो वहाँ पे कैंटिलीवर Retaining Wall प्रेफर की जाती है। Next one is counterfort retaining wall. Counterfort retaining wall similar होता है कैंटिलीवर Retaining Wall के, बट अगर हमें more than eight to ten metre या एट टू ट्वेल्व मीटर तक की हाइट की सॉइल को रिटेन करना है, वहाँ पे कैंटिलीवर Retaining Wall अनइकोनॉमिकल होता है। ओके, ऐसी सिचुएशन में हमें counterfort retaining wall use करना होता है। काउंटरफोर्ट Retaining Wall बस सिमिलर होता है कैंटिलीवर के, बस डिफरेंस इतना होता है कि यहाँ पे स्टेम को बेस से एक एक्स्ट्रा एलिमेंट के थ्रू कनेक्ट किया जाता है to ensure the more stability. Okay, and that element is called counterfort. जो ये एक्स्ट्रा बीम या वॉल बनाई जाती हैं to connect the stem with base, that is called counterfort. तो रेगुलर इंटरवल में ये काउंटरफोर्ट्स यहाँ पे प्लेस किए जाते हैं एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी सुटेबल इंश्योर करने के लिए। और जो ये इंटरवल होता है generally half of height of stem, stem की जितनी हाइट होती है कम से कम उसका हाफ होना चाहिए, उससे ज़्यादा भी हो सकता है ये इंटरवल, जिस जिस इंटरवल में काउंटर फोर्ट को प्रोवाइड किया जाता है। डिफरेंट पैटर्न में काउंटर फोर्ट को हम बना सकते हैं यहाँ पे like that and rectangular pattern में। यहाँ पे भी जो स्टेबिलिटी इंश्योरेंस होता है due to the self weight of soil and due to the self weight of retaining wall के द्वारा होता है। ओके, सॉइल का सेल्फ वेट जो कि डाउनवर्ड लगता है और Retaining Wall का सेल्फ वेट वो भी डाउनवर्ड लगेगा। इसकी हेल्प से, इसके थ्रू जो लेटरल प्रेशर एग्जर्ट किया जाता है सॉइल के थ्रू, उसको स्टेबलाइज किया जाता है। और ये जो काउंटर फोर्ट है ये स्टेम के या Retaining Wall के बैक साइड में जनरली प्रोवाइड किया जाता है इन काउंटर फोर्ट Retaining Wall. उसके बाद जब सॉइल फिलिंग की जाती है तो ये उस पर हाइड हो जाते हैं, विजिबल नहीं होते हैं बैक साइड में। The next one is buttressed retaining wall. तो बट्रेस्ड Retaining Wall सिमिलर होता है काउंटर फोर्ट Retaining Wall के। डिफरेंस ये होता है कि यहाँ पे जो कनेक्टिंग एलिमेंट होता है स्टेम टू बेस वो फ्रंट साइड में प्रोवाइड किया जाता है। काउंटर फोर्ट में कनेक्टिंग एलिमेंट बैक साइड में प्रोवाइड किए जाते हैं, that is back side, that is front side. और बट्रेस्ड में उल्टा होता है, डिफरेंट हो, डिफरेंट होता है उससे। जो कनेक्टिंग एलिमेंट है वो फ्रंट साइड में प्रोवाइड किए जाते हैं, that is front side and that is back side of retaining wall. तो फ्रंट साइड में कनेक्टिंग एलिमेंट प्रोवाइड किए जाते हैं। जो हम काउंटर फोर्ट में कनेक्टिंग एलिमेंट बनाते हैं वो प्योरली टेंसाइल मेंबर होते हैं, वहाँ पे प्योरली टेंसाइल इफेक्ट आता है, क्योंकि सिंपल सी बात है अगर इधर से सॉइल प्रेशर लगेगा लेटरल डायरेक्शन में तो इनमें प्योर टेंसाइल इफेक्ट आएगा, टेंसाइल, अ, लोड अप्लाई होगा। और जो बट्रेस्ड एलिमेंट होते हैं, कनेक्टिंग एलिमेंट होते हैं, ये प्योरली कंप्रेसिव एलिमेंट होते हैं। जब सॉइल प्रेशर पीछे से यहाँ पे बैक साइड से अप्लाई किया जाएगा तो इनमें कंप्रेसिव इफेक्ट आता है, तो ये भी डिफरेंस होता है। उसके अलावा जो बट्रेस्ड होते हैं या फ्रंट साइड में होते हैं तो सॉइल फिलिंग करने के बाद बैक साइड में ये हिडन नहीं होते हैं, हाइड नहीं होते हैं, जिसकी वजह से जो हमारा मूवेबल या यूजेबल एरिया होता है वो भी अब्स्ट्रक्ट होता है in case of buttressed retaining wall. इसलिए बहुत रेयरली यूज़ किए जाते हैं बट्रेस्ड Retaining Wall. जनरली हम काउंटर फोर्ट Retaining Wall ही यूज़ करते हैं डिफरेंट डिफरेंट प्रोजेक्ट में। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है, बेसिक्स हैं Retaining Wall के। नेक्स्ट क्लास में हम डिज़ाइन से रिलेटेड चीज़ें डिस्कस करेंगे, किस तरीके से डिज़ाइन करना है, क्या-क्या कंसिडरेशंस होते हैं। That's all for today, thank you.